Good morning friends. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मटर के बारे में, ग्रीन पी के बारे में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी छत पर, अपनी बालकनी में या फिर बगीचे में मटर को गमले में इजीली कैसे ग्रो कर सकते हैं, वो भी ऑर्गेनिक तरीके से। जी हाँ दोस्तों, स्क्रीन पर ये जो आप मटर देख पा रहे हैं, ये हमने अपनी छत पर एक चौदह इंच के गमले में उगाई हुई है और हमारी इस मटर पर कुछ फलियां आई हुई हैं और कुछ जो है नए फूल भी बनने लगे हैं। तो आप भी इस तरीके से अपने टेरेस पर, अपने बगीचे में या फिर अपने बालकनी में मटर को गमलों में इजीली उगा सकते हैं, वो भी ऑर्गेनिक तरीके से। आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करते हुए आखिर तक देखिए। इस वीडियो में हम आपको जो है मटर उगाने की पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, आप बने हुए हैं Farming tips यूट्यूब पर। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा।
दोस्तों, अच्छी मटर ग्रो करने के लिए हम शुरुआत करेंगे बीज से। तो सबसे पहले आपको मार्केट से अच्छी क्वालिटी के मटर के बीज परचेस कर लेने हैं, ख़रीद लेने हैं। तो हमने यहाँ पर मटर के देसी सीड लिए हुए हैं। आप देसी सीड लगाने की कोशिश कीजिएगा। और उसके बाद आपको एक सूती कपड़ा लेना है। आप जो है सूती रूमाल ले सकते हैं या फिर कोई भी अन्य कपड़ा ले सकते हैं। उस कपड़े में आपको जो है हमारे जो मटर के सीड हैं उन्हें आपको इस तरीके से रख देना है और उस कपड़े की आप एक पोटली तैयार कर देंगे, एक पोटली बना देंगे इस तरीके से। जो मटर के देसी सीड होते हैं वो मटर खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होती है। तो आपको जो है मटर के देसी सीड ही लेने हैं, हाइब्रिड सीड आपको नहीं लेने हैं। तो हमने यहाँ पर जो है मटर की जो है पोटली तैयार कर दी है, ये देखिए। अब आपको एक जो है प्लास्टिक का कोई बर्तन लेना है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। और जो हमने पोटली तैयार की हुई थी उस पोटली को हम इस बर्तन में रख देंगे। और उसके बाद आपको जो है ताज़ा पानी लेना है, फ्रेश पानी लेना है और उस पानी को आपको जो है पोटली के ऊपर डाल देना है, जिससे जो हमारे मटर के सीड हैं वो अच्छे से भीग जाएं। इसे आपको जो है कम से कम दो से तीन बार इस तरीके से जो है पानी में डुबे देना है और इसे हम छोड़ देंगे कम से कम दो दिन के लिए। चलिए दो दिन बाद मिलते हैं। दोस्तों, ये दो दिन बाद का रिज़ल्ट है, ये दो दिन बाद की अपडेट है। हमने इस पोटली में जो मटर के सीड भिगोने के लिए रखे हुए थे, चलिए अब हम उन्हें खोल करके देखे लेते हैं हमारे मटर के सीड अंकुरित हुए हैं या नहीं।
तो दोस्तों ये देखिए जो हमारी मटर है वो फूल गई है और कुछ बीजों में जो है अंकुरण निकल आया है। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स मात्र दो दिन में ही हमारी मटर में जो है अंकुरण निकल आया है। चलिए अब हम मिट्टी तैयार कर लेते हैं। मटर उगाने के लिए हमने यहाँ पर एक चौदह इंच का Pot लिया हुआ है और उस Pot में हमने मिट्टी पहले से ही भरी हुई है। ये देखिए सत्तर प्रतिशत हमने अपनी बगीचे की मिट्टी ली है, तीस प्रतिशत हमने कॉम्पोस्ट ली है। अगर आपके पास कॉम्पोस्ट नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं और इस तरीके से आपको दोनों को आपस में अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद आपको जो है मटर के सीड लेने हैं जो हमने अंकुरित किए हुए हैं। उन्हीं बीजों को आप जो है गमले में इस तरीके से बिखेर देंगे, लगा देंगे। चलिए जल्दी से मैं इस गमले में जो मटर के सीड हैं उन्हें अच्छे से लगाए देता हूँ। एक गमले में आपको कम से कम बीस दाने डालने हैं, उससे ज़्यादा आपको मटर के दाने नहीं डालने हैं। तो हमने यहाँ पर मटर के सीड अच्छे से लगा दिए हैं, ये देखिए। चलिए अब हम इन मटर के बीजों को मिट्टी या फिर गोबर खाद से कवर किए देते हैं। हमने यहाँ पर जो है प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद ली है और इस तरीके से आपको जो है मटर के बीजों को गोबर खाद से कवर कर देना है, ढक देना है। चलिए जल्दी से मैं इन बीजों को जो है गोबर खाद से अच्छे से कवर किए देता हूँ। अगर आपके पास गोबर खाद नहीं है तो आप कोकोपीट ले सकते हैं। कोकोपीट से भी आप जो है मटर के बीजों को कवर कर सकते हैं, ढक सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो है मटर के बीजों को गोबर खाद से अच्छे से कवर कर दिया है और इस तरीके से आपको जो है हाथों से उसे हल्के हल्के हाथों से दबा देना है, जिससे जो हमारे मटर के बीज हैं वो उखड़े नहीं। तो हमने यहाँ पर मटर के बीज अच्छे से इस गमले में लगा दिए हैं। अब हम वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग पहली बार में आपको भरपूर करनी है। वाटरिंग आप किसी ऐसे बर्तन से कीजिए जिससे मिट्टी उखड़े नहीं। तो हमने यहाँ पर हजारा लिया हुआ है, हजारे की सहायता से हमने वाटरिंग की है। आप भी किसी ऐसी चीज़ से ही वाटरिंग कीजिएगा जिससे गमले की जो मिट्टी है वो उखड़े नहीं। फ्रेंड्स ये बारह दिन बाद का रिज़ल्ट है और मात्र बारह दिन में ही हमारी मटर जो है अंकुरित हो गई है, जर्मिनेट हो गई है। ये देखिए मात्र बारह दिन में ही हमारी मटर जो है काफ़ी अच्छे से ग्रो कर गई है। ये देखिए हमारी मटर के लगभग सभी सीड जर्मिनेट हुए हैं, अंकुरित हुए हैं। ये देखिए। चलिए अब हम जानते हैं स्टेप टू के बारे में। स्टेप टू क्या है?
फ्रेंड्स, स्टेप टू में आपको जो है चार लकड़ी लेनी है। हमने यहाँ पर एक से डेढ़ फीट की चार लकड़ियाँ ली हुई हैं और उन लकड़ियों को आपको इस तरीके से गमले में लगा देना है, गाड़ देना है। चलिए जल्दी से अब मैं चारों ही लकड़ियों को इस गमले में लगा देता हूँ। इस तरीके से आपको जो है चारों लकड़ियों को अच्छे से लगा देना है। अगर आपके पास ज़्यादा लकड़ियाँ हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और उसके बाद आपको जो है एक रस्सी लेनी है। हमने यहाँ पर जो है एक रस्सी ली है और उस रस्सी को आपको जो है पहली लकड़ी के सिरे से बांधना है।
इसी तरीके से आपको जो है चारों ही लकड़ियों के सिरे पर आपको जो है रस्सी बाँध देनी है इस तरीके से। इससे यह फ़ायदा होगा, जो हमारी मटर की वेल है वो इस रस्सी की मदद से ऊपर तक चढ़ जाएगी। तो हमने इस पॉट में जो है लकड़ियाँ लगी हुई थी, उन सभी लकड़ियों पर जो है रस्सी अच्छे से बाँध दी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 20 दिन बाद का रिज़ल्ट है और ये देखिए जो हमारी मटर है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है। मात्र 20 दिन में ही हमारी मटर जो है काफ़ी अच्छे से ग्रो कर गई है। जो हमने रस्सी बांधी हुई थी, उस रस्सी की मदद से जो हमारी मटर की वेल है वो ऊपर की ओर चढ़ गई है। चलिए अब हम मटर के लिए फर्टिलाइज़र बनाएंगे, खाद तैयार करेंगे। हमने यहाँ पर प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद ली है। ये देखिए, ये बहुत ही शक्तिशाली खाद है। एक बार आपको जो है अपनी मटर में डालना है और फिर आपको कभी भी खाद डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो हमने यहाँ पर प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद ली है और उसके बाद आपको एक पॉट लेना है या फिर कोई जग ले लीजिए। उस जग में आपको कम से कम डेढ़ सौ ग्राम गोबर खाद डाल देनी है। तो हमने इस जग में डेढ़ सौ ग्राम गोबर खाद डाल दी है और उसके बाद आपको जो है ताज़ा पानी लेना है, फ्रेश पानी लेना है और उसी जग में आपको एक लीटर पानी डाल देना है। डेढ़ सौ ग्राम आपको खाद लेनी है और एक लीटर पानी। चलिए अब हम दोनों को अच्छे से मिक्स की देते हैं। लकड़ी की सहायता से आपको जो है गोबर खाद को पानी में अच्छे से मिक्स कर देना है इस तरीके से। तो हमने यहाँ पर गोबर खाद को जो है पानी में अच्छे से मिक्स कर दिया है, डाइल्यूट कर दिया है। गोबर खाद में जितने भी ज़रूरी पोषक तत्व हैं, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, वो पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो गए हैं। और इस तरीके से आपको अपनी मटर में इस फर्टिलाइज़र को डाल देना है, खाद को डाल देना है। हमें अपने खाने पीने की चीज़ों में कभी भी केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करना चाहिए। आप जो है ऑर्गेनिक खाद का यूज़ करें। तो हमने यहाँ पर जो है गोबर खाद फर्टिलाइज़र अच्छे से डाल दिया है मटर में। चलिए वेट करते हैं कुछ दिन का। फ्रेंड्स, ये पूरे 28 दिन बाद का रिज़ल्ट है और ये देखिए हमारी गमले में लगी हुई मटर पर फलियां आने लगी हैं, फूल आने लगे हैं। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने घर पर, अपने टेरेस पर या फिर बालकनी में गमले में ऑर्गेनिक तरीके से जो है मटर उगा सकते हैं। ये देखिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी अपने घर पर, अपनी बालकनी में गमलों में जो है ऑर्गेनिक तरीके से मटर को उगा सकें। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है या फिर आपकी कोई बात समझ नहीं आई है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद।